कलर्स टीवी के सबसे कंप्रोवर्सियल सो बिग बॉस 16 में इस बार सलमान खान का अजब गजब रूप देखने को मिल रहा है जहाँ पर ये एक कंटेंस्टन सुम्बल तौकीर के तो हाथ धोकर पीछे ही पर गए है जी हाँ इन्होंने पिछले एपिसोड में सुम्बल तौक को लाइक जरूर कर दे बिग बॉस 16 में इस बार सलमान खान ने हंगामा कर दिया है जी हां सलमान खान इस बार एक कंटेंस्टन के पीछे हाथ धोकर पर गए है जिसे भारत की जनता इमली के नाम से जानती है जी हां बीते एपिसोड से सुम्बल कुछ खास पफॉर्म नहीं कर रही इसलिए सलमान खान उन्हें सो में कई बार डाच चुके है लेकिन अब तो सलमान ने हद कर दी है बीते एपिसोड ने सलमान ने मिस तौकीर को काफी डाटा है और कहा है कि तुम सो में क्या करने आई हो और ये भी कहा कि तुम तो अपने पापा की बात भी नहीं सुन को कहा और सुम्बुल ने ऐसा किया भी लेकिन हद तो तब हो गई जब सल्मान खान के साथ स्टेज पर एक लर्की आकर घूम गई जिसे सल्मान ने इस घर की सुम्बुल बताया कि तुम भी ऐसे ही करती हो पूरे दिन तुम किसी ना किसी के पीछे चलती रहती हो छुपती रह पर फैन सो के मेकर्स को लतार रहे है कि 18 साल की लर्की के साथ इस तरह का वेवहार करना क्या सही है अभी ये छोटी है उन्हें नहीं समझ में आता है कि गेम्स क्या है वो इतनी प्रैक्टिकल नहीं है तो आखिरकार भरी महफिल में उसका मजाग सो के मेकर्स और सल्मान खान ने क्यूं बनाया हलाकि सुम्बुल के पक्ष में भारत की जनता ने सल्मान खान और बिग बोस के मेकर्स को खोब सुनाया है जिसके बाद सो के मेकर्स को यहां वहां मूर छुपाना पर रहा है पर सल्मान खान की डाट को कुछ लोग सही बता रहे है तो कुछ लोग को देखते हुए सल्मान खान को ही उल्टा सीधा बोल रहे है वेल दोस्तों सल्मान खान का सुम्बुल तौकीर को डाटना सही है या घलत आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कामेंट करके जरूर बताए साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुरी ऐसी ही तमाम खबर को जान